ये छह विकेटों से अस्सी बॉलें पहले बहुत बड़ी फतह है। रिजवान हैदर साहब it's a massive victory morale booster and a very very जिसे कहते हैं बदनुमा दाग।
यार मुझे ये बता दो कि कौन सा ऐसा बंदा है जो इस टीम के पीछे पड़ा हुआ है, जो इंडिया की टीम को तबाह करने के पीछे पड़ा हुआ है।
एक चीज तो तय है कि रोहित शर्मा और विराट कोहली जिस दिन रिटायर होंगे उस दिन इंडियन क्रिकेट बहुत ज्यादा नीचे चली जाएगी, ये हमें सामने नजर आ रहा है।
ये ब्लैक स्पॉट है राहुल द्रविड़ साहब के कोचिंग में तबाही और बर्बादी हो रही है, बेड़ा गर्क हो रहा है। और सबसे ज्यादा बड़ी बात है, कोई नहीं मानता ना माने। देखिए हमारी अपनी टीम होती तो मैं तो इस वक्त इनकी ऐसी की तैसी कर देता।
और हमेशा वर्ल्ड कप या एशिया कप से पहले वो एक्सपेरिमेंट्स की बत्ती के पीछे लगा के इस टीम का कुबड़ा कर देता है।
एक टीम जिसका नाम नहीं पता किसी को, रिजवान नाम नहीं पता जिसके, उस टीम ने ये दावा करता है Hardik Pandya कि हम तीन टीमें उतारे और हर चीज जीत जाए, कप्तानी से आती नहीं है।
वो क्या जरूरत थी एक्सपेरिमेंट करने की, क्या जरूरत थी विराट कोहली को बिठाने की, रोहित शर्मा को बिठाने की?
आसान मैचों में, फुदू मैचों में तो कोई गली का बच्चा लाए वो भी कर जाएगा।
तो यार एक्सपेरिमेंट्स अच्छे लगते हैं, लेकिन इतने भी एक्सपेरिमेंट्स अच्छे नहीं होते कि आपकी टीम को कोई भी जो है ऐरी गहरी टीम उठा के मार के चली जाए।
जय हिंद दोस्तों, हमारी एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। जिस सीरीज़ के बारबाडोस में शनिवार रात ही ख़त्म हो जाने की उम्मीद थी, अब उसके नतीजे के लिए अगले महीने तक का इंतज़ार करना पड़ेगा। जी हाँ, चौंकिए मत, क्योंकि West Indies ने बीती रात खेले गए दूसरे ओडीआई में भारतीय टीम को छः विकेट से हरा दिया है। अब श्रृंखला का तीसरा, आखिरी और निर्णायक मैच एक अगस्त को खेला जाएगा। Team India इस सीरीज़ में एक्सपेरिमेंट के दौर से गुजर रही है। पहले मैच में रोहित शर्मा सातवें नंबर पर बैटिंग करने आए तो कोहली आठवें नंबर पर आते, लेकिन दूसरे मैच में तो दोनों दिग्गज खेले ही नहीं। कप्तानी Hardik Pandya कर रहे थे। ओपनिंग जोड़ी के 90 रन जोड़े, लेकिन उसके बाद पूरा बैटिंग ऑर्डर ताश के पत्तों की तरह ढह गया। इस लचर प्रदर्शन के बाद head coach Rahul Dravid media से बातचीत करने पहुंचे तो बताया कि विराट को विराट रोहित को दूसरे वनडे मैच में आराम क्यों दिया गया। द्रविड़ ने कहा, ईमानदारी से कहूँ तो एशिया कप से पहले दो तीन मैच वाली इस सीरीज़ में कोहली और रोहित के खेलने से हमें कोई जवाब नहीं मिलता। हमारे पास सिर्फ West Indies के खिलाफ जारी इस सीरीज़ का ही वक्त है जो उन्हें एशिया कप और उसके बाद वर्ल्ड कप की तैयारियों में मदद करेगा। उन्होंने कहा कि श्रेयस अय्यर और के राहुल जैसे घायल खिलाड़ी फिलहाल नेशनल क्रिकेट एकेडमी में रिहैब से गुजर रहे हैं, मगर वापसी को लेकर अनिश्चितता तो बरकरार है। ऐसे में टीम मैनेजमेंट सबसे खराब स्थिति में इन प्लेयर्स के बदले बैकअप विकल्प को मैच टाइम देना चाहती है। Team India की इस हार पर पड़ोसी मुल्क का क्या रिएक्शन है, आइए देखते हैं।
उन्होंने हैमरिंग कह लें आप इसको, थ्रेशिंग कह लें इसको आप, और इतनी यार Hardik Pandya इतना कोई निकम्मा कप्तान साबित हुआ है। दो ओवर दिए इसने टोटल उसको अक्षर पटेल को एंड पे, जडेजा के ओवर नहीं, मुकेश के ओवर नहीं, ठाकुर ने तीन विकेटें तुझे ले दी हैं।
बैकबोन तोड़ दी है, कुलदीप ने ऊपर से एक आउट कर दिया, सारे बॉलर परे। मुकेश कुमार को सिर्फ तीन ओवर दिए, उमरान मलिक को तीन ओवर दे दिए, मार खा गया, जिते खुद आके बॉल पकड़ लेता है। ओ भाई मेरे, you are absolutely right कि ये there was only one way of winning this match and that was to take wickets. Otherwise देखिए चार विकेटें गिरी, मैंने भी लिखा ये West Indies माजरत ही है, लेकिन 91 की अनब्रोकन पार्टनरशिप शाय होप। देखिए ये कहते हैं कप्तानी वाली इनिंग्स, एक टीम जो वर्ल्ड कप में नहीं है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नहीं खेली, वर्ल्ड कप 2023 नहीं खेलेगी, डिसरे में है, तबाह है, बर्बाद है, फर्क है, जिसके आप सच कहते हैं, नाम भी किसी को नहीं पता। तो भाईजान वो टीम ने इंडिया को 80 बॉलें पहले, 80 बॉलें पहले 6 विकेटों से, ये 6 विकेटों से 80 बॉलें पहले बहुत बड़ी फतह है रिजवान हैदर साहब। It's a massive victory, morale booster and a very very, जिसे कहते हैं बदनुमा दाग। ये ब्लैक स्पॉट है राहुल द्रविड़ साहब के कोचिंग में, तबाही और बर्बादी हो रही है, बेड़ा गर्क हो रहा है। और सबसे ज्यादा बड़ी बात है, कोई नहीं मानता ना माने। देखिए हमारी अपनी टीम होती तो मैं तो इस वक्त इनकी ऐसी की तैसी कर देता।
चा, चार साल के बाद मैच आ रहा है वनडे, चार साल के बाद।
सर चार छह साल के बाद आ रहा है एक टीम जिसका नाम नहीं पता किसी को, रिजवान नाम नहीं पता जिसके, उस टीम ने ये दावा करता है Hardik Pandya कि हम तीन टीमें उतारे और हर चीज जीत जाए, कप्तानी से आती नहीं है।
हम्म।
जहां पर देखें आसान मैचों में, फुदू मैचों में तो कोई गली का बच्चा लाए वो भी कर जाएगा। ये चार आउट हो गए थे रिजवान, और बल्कि अगर आप देखें पचास पे तीन, पचपन चौवन पे तीन आउट होना, इकहत्तर पे सॉरी भाईजान, वहां से आपने फिर इक्यानवे पे चार, वहां से आपने इक्यानवे रन की पार्टनरशिप लगवाई, मेन बॉलरों को हटा दिया, मुकेश को दोबारा लाए नहीं, ठाकुर को दूर कर दिया।
हाँ।
ऐसे क्रिकेट खेल।
एक्सपेरिमेंट्स किए गए और टीम की क्या हालत हुई वो आपके सामने है। एशिया कप के फाइनल के लिए भी टीम जो है क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। अब आप देखें कि पहले मैच में एक्सपेरिमेंट्स हुए, ठीक है माना के चले यार पहला मैच था, पहले मैच में आपकी बॉलिंग अच्छी हुई, लेकिन बैटिंग आपकी वही जो है वो पांच विकेटें आपने जो है वो दे दी 114 चेस करते करते, लेकिन वहां से आपने जो है लेसन नहीं लिया। आपने अगले मैच में फिर वही चीज़ें की। उस मैच में चले रोहित और विराट को आपने बैटिंग नहीं दी, मुश्किल वक्त में रोहित आए, बैटिंग की, टीम को जितवा दिया। इस मैच में रोहित और विराट को आपने खिलाया ही नहीं, रोहित भी बाहर बैठे हुए हैं, विराट भी। और यार मुझे ये समझ नहीं आ रही कि विराट कोहली के पीछे क्या मसला है। वो बंदा जो है वो हर मैच में जो है वो सेंचुरी बना रहा है, आके स्कोर बना रहा है, और क्या कोई ऐसा बंदा उसके पीछे पड़ा हुआ है कि यार इसकी छिहत्तर सेंचुरीज हो चुकी हैं तो इसको सेंचुरी नहीं बनाने देनी है, क्योंकि West Indies एक ऐसी टीम है जिसके खिलाफ तीन मैचेस में तीन सेंचुरियां आ सकती हैं। विराट कोहली को बिठा दिया भाई।
वो भाई एक बंदा परफॉर्म करके बैठा हुआ, रेस्ट कौन सी रेस्ट दे रहे हो आप? रेस्ट तो उस बंदे को मिलती है ना जो लगातार खेल रहा है। विराट कोहली पीछे इतना रेस्ट करके आए, टी ट्वेंटी जब हो रहे थे विराट कोहली ने रेस्ट कर लिया, रोहित शर्मा ने रेस्ट कर लिया, अब फिर आपने रेस्ट कर दे दिया। वर्ल्ड कप से पहले उन्हें खिलाओ यार, परफॉर्म करें, वो हर टीम के खिलाफ खेलेंगे तो उनकी फॉर्म भी बहाल होगी, अगर नहीं है फॉर्म तो वापस आ जाएगी फॉर्म। तो आप उन्हें रेस्ट पे रेस्ट दिए जा रहे हो। और यार ये जो टाइम होता है वर्ल्ड कप से एक डेढ़ मंथ पहले, ये टाइम टीमें बनाने का नहीं होता है, ये टाइम जो है एक्सपेरिमेंट्स करने का नहीं होता है, ये टाइम होता है जो टीम आपने बनाई है इतने पूरे साल से उस टीम को खिलाने का टाइम होता है। लेकिन आप वो चीज़ कर ही नहीं रहे हैं कि यानी कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा यार। कल का मैच देख के यकीन माने मुझे ये लगा है, आपको बुरा लगता है तो बुरा लगता रहे, लेकिन मुझे ये लगा है कल का मैच देख के कि भाई अगर रोहित और विराट नहीं है तो इस इंडिया की टीम का भी वो हाल हो सकता है जो आज जो है श्रीलंका की टीम का हाल है, जो West Indies की टीम का हाल है, वो इस इंडिया की टीम का हाल भी हो सकता है। आप देखें किसकी हम तारीफें कर रहे हो, क्या बात करें हम, ये शुभमन गिल की बात करें जो उनचास वाले चौंतीस स्कोर, और क्या गिल साहब ने तो कुछ किया ही नहीं यार इस पूरे जो है वो सीजन में ये बंदा फेल होता हुआ।
तो ये था पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन Team India को मिली इस शर्मनाक हार के ऊपर। आपकी राय में क्या ये हार Team India के लिए आने वाले वर्ल्ड कप के लिए चिंताएं पैदा करेंगी या फिर नहीं? कमेंट करके ज़रूर लिखें। मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।